तो मुझे इस वात का कर वह है, तो मैं आज सांसद दमोशे हूँ, लेकर एक समय जवादपू के ग्रामीड का शेतर भी बूमदाता उने मुझे कहा है, तो पुरे महाकोसल में, शिवनी, बालागार, शिनवाडा, जिवादपूर, मरसिंपूर, और अब दमोशे, उन सभी मद आता भाईयों आपने मुझे का वियादा दी, एक नहीं जुम्यदारी मिली है, आदर्णी अदर्मोदी जी ने, की सरकार का जो कामकाज है, उसकी जो विसेस्ता मैं मानता हूँ, कोई पहली विसेस्ता ये मानता हूँ, तो उनने जो भी अपना लक्ष तै किया, जो समय सीमा करता है कि उसके भीतत अपने काम को पूरा करना, और इसके हर मंत्री परसत में विभाद किसी के पास भी कुछ भी हो, लेकर मुझे लगता है कि हम सब उस बात के लिए इसें किल्कित है, कि जो लक्ष तै करेंगे उसको समय पर और समय के पहले पूरा करेंगे, मैं मानी सिंग जी के लिए इस वाद का भी आवाद वेकरता हूँ, कि उन्हें गुरुजदम के मामले में बहुत वर्सों से प्रयाज जानी रखे हैं, इस वाद मुझे मिलेगा, कि उन्हें जो योजनाएं अपने मन में रखी थी, जिनको कि वियान में करने के लिए उन्हें कोशिस इसकी थी, उसको पूरा करने का हम दोनों के साथ-साथ प्रयाजने में होगे, जैसा मैं संकल पर वेकरता हूँ, रिस्वास नहीं, बल्कि संकल पर वेकरता हूँ, डुमना नेचर पार्ग के बारे में, कम से कम विभाद का मंत्री होने के नाते में यह जरूर कर सकता हूँ, पारे में, कर दो के हमारा जो वाइलाफ वाइलाफ गया, जो हं मारा सर्कि नहीं होगे, जिननित भी सकते हैं, जहां से भी जब हर आईगा तो आईगा लेकर उसके अशनी होगे वहजी वहाँ पर हैं, तो जह हमारा सर्केट है, पॉल्डर सायद में आपको ऑई देंगे ici ह इसमें हमारे जो सरकेट बने हुए जाए गुद्दिश सरकेट हो, एटे सरकेट हो जाए एको सरकेट हो मद्यप्रदेश में काफी बड़ी सम्भावना है मैं जरूर तोओंगा कि अभी उस नीती की घोश्टा में नहीं कर सकता लेकि मैं दो बाते बड़ी इस पश्ट तोर पर देखता हूँ कि मान अर्वदा ऐसी नदी है दुनिया में जिसमें एक मात दिन की प्रक्रमा होती है भेडा काट जैसा फॉल जो संग्भावना की बादियों से निकलता है अगर दुनिया में हमने इसकी मार्केटिंग की होती तो तूरिसम को साहथ हम संभावना पाते हैं यह संभावना दिखती हैं इस मंद्दाला में काम करने की परियाद तो संभावना यह हैं और उसमेश राज्जे में होप सारी चीज़े हैं by biodiversity हमारे पास में है, plant varieties हमारे पास में है, heritage moments हमारे पास में है, तम्हाम बात है हमारे पास में. हमारे पास में कभी नहीं है. योजवनाय भी खूब रही है, जिसकी कल्पना लोगों के दिमाग में रही है. और इसलिए मैं अपने आपको सोभा के साली समझता हूँ कि प्रधान मंतले जी जिस बात को लेकर बेहद तरीके से गंभीर है उसमें एक मंतलाई संस्कृति और प्रटर मंतलाई भी है जिसमें दोज़गार के संभावनाई भी है और बाकी चीजे भी है तो मैं विश्वात करता हूँ कि इस अउसर पर हम अपने समय पर अपने लक्ष को पूरा करेंगे आज मुझे लगता है कि इतना ही कहना ठेक होगा मैंने संस्कृति मंतलाई में कारिवार समाला है मंगलबार को जाकर हम सब वहाँ पर जाकर प्रेटर मंतला है कि हमें कारिवार समालूगा लेकिर कामकाच पहले दिन से ही प्रारा मत हुआ हम अपनी जन्मुमी में अपने गुर्देव परंपूर्ट शिवासी का आश्क्रिवात लेकर प्रिसेस काम में जुटेंगे जबलपूर के मित्रों से जरूर मिराग रहे हैं कि यह सिर्फ प्रेस कॉंफेंस नहीं है एडवाईजरी बोर्ड की तरह हम आपसे भी सलाय लेते रहेंगे और हम अपनी लक्ष को प्राप्त करेंगे इतना मैं आपसे जरूर कर सकता हूँ आप तब बहुत बहुत अद्वाद देशिए हम पहले दिन से कह रहे हैं मद्य प्रदेश की कॉंगरेस की सरकार की कोई नुची जंता की समस्याओं के समधान में नहीं ये सरकार ये मानकर ही आई है कि ये अल्प समय के लिए आई है और इसलिए ये सरकार पहले दिन से ही इसने मद्य प्रदेश में तबादला उत्योग की स्थापना करती है और सीजे तोरपर हम कहें तो इस सरकार का एजेंडा ही केवल और केवल तबादला उत्योग को इस्थाफित करके उसको पनपाके कुछ लोगों का आर्थे खिदों को हितों को मजबूत करना है और उस दिशा में ये सरकार ताकत से काम कर रही है दुर्भा के जिनक बात ये है कि पूरे प्रदेश और देश में इसकी लगातार आलोचना होने के बावदू भी उनका ये करम लगातार जारी है कल भी उन्होंने बड़ी सिख्या में तबादे किये है सरकारों को जब आवश्यक होता है तब वो तबादे करती हैं उसकी एक इस्थापित ववस्ता है लिकिन आप अपने अधिकारों का दुरूपयों करें पूरे प्रदेश के अधिकारियों के मन पर एक दवा बना कर रखें मांसिक दवा बना कर रखें कि यदि आप जनता केहतों के अनुरूप नहीं यदि आप कॉंग्रेस के अनुरूप नहीं चलेंगे तो आपका तबादला होगा और उन तबादलों को करने में ऐसे अनेको आठ्टे खेत जुड़े हुए हैं जिनके प्रमाण पत्रकार मित्रों नहीं बाचीत के दौरान मुझे दिये या कहे हैं लेकिन हम इसकी आदोचना करने और ये दुर्भा के पून है लगातार होने वाले तबादलों के कारण मत्यप्रदेश में एक और जहां काम रभावित हो रहा है वहीं उसके साथ-साथ लोगों के मन में अधिकारियों के रभचारियों के मन में एक भय का वातावरण भी मना है और इसलिए ये इस तरह के वातावरण में मत्यप्रदेशन में विकास के और चलिद के कार्व नहीं हो सकते हैं एक बड़ा तो अब यहां कि इसको तबादना वज्योग बना दिया उसका मतलब ही सीधा सीधा यही है वादो कहना है उसके पीछे आते के जोड़े होई और इसलिए यह सरकार इस तरह से काम करनेगी है वहाद स्ट्रेडिंग को लेकर के 25-30 रुपए ब्लस मन्ताल है ऐसे आगोब लगा रहे हैं कॉंग्रेस और उनके स्थर्व नहीं है अपने अंतर विरुदों के कारण यह डरी होई है इनको लगता है इनके भीतर की जो गुड़बाजी और अंतर विरुद है उसके कारण इनकी सरकार को हमेशा खत्रा बना रहने वाला है भारती जल्तावस का है कि हम आपकी सरकार नहीं गिरा रहे हैं आपकी तरट विरुदों के कारण गिरे हैं और इस dalla ये बार ये वार कहलवाने की कोशिश कर रहे हैं जो और है और इसका कोई आधार नहीं कहता कि कि हम सरकार को नहीं किरा रहे हैं लेकिन इनके अंतर विरुदों के कारण यह सरकार करें कि उसमें कुछ नहीं कर सकते हैं लेकिन को अलोब लगा रहे हैं कंटीन्यू कि आप उनकी विधायको को फरीत परोगू मैंने अदुंतर दे दिया ऐसी बार का भी अनुदर दीगा उसमार की विदायक बन गया की पर देखता कि वो उसमीडन के पर देखते हैं इसमें कोई सर्जरे कैसी को दाइकी सगढ़ना नहीं है, में जोरकर काम करते आएं, आने वाले समय में काम करेंगे, जो आवश्यक होगा, उतनी चीज़ा हूँ, सभी को दन्यवारत। अगर कोई विशंगती आई है, तो उसको दुरस्त करना और जड़ता के साथ दुरस्त करने की ज़रूत है, जब कभी आप किसी पुराटात्यों के स्थान के बादे में ट्रै करते हैं, तो आप उसको किसी साथ से को दन्द के आधार पर तरी करते हैं, इस सब पर लागू होता और सायज विशंगतीयां की तरफ यही बाते आती, इसमें कोई इस्तरकार का रवजिया बगाद साफ है, हमारी सांसरते दरोर के प्रती हम घड़ता के साथ अपने आगे बढ़ेंगे, इसमें और कोई पर्सेप्शन इना बिगड़ा हुआ है, तो उसको दुरस्त भी इसमें एक उधारणा आपको देता हो, जैसे कुम हो, कुम हमारी बढ़ासरती आज इनुसके नहीं मालिया, लेकर इसके पहले दसकों तक सताफ्जियों से हमारे बारे में जो दारणा बनी थी, उधारणा गलत थी, और उधारणा दुरस्त हो गई एक बार ने, ये मोजी सर जैसकती बहान है, अगर कोई विशंगती आई है, तो उसको दुरस्त करना और जड़ता के साथ दुरस्त करने की जरूरत है, जब कभी आप किसी पुराटात्यों के स्थान के बाले में ट्रै करते हैं, तो आप उसको किसी सासर को दन के आधार पर तरी करते हैं, ये सब पर अगर होता है, और साहर विशंगतीयां की तरफ ये बाते आती, इसको कोई इस्तरकार का रवाईया अगरा साफ है, हमारी सांसरी दरूरत के प्रती हम घड़ता के साथ अपने आगे बढ़ेंगे, इसमें और कोई पर्सेप्शन इना बिगड़ा हुआ है, तो उसको दुरस् हो गई एक बार, ये मोजी सरकार की सबस्ता है, इसलिए मुझे लगता है कि कहीं कोई घ्रम नहीं है, दमोर, साहित, इतिहास, वहां के पुरादत्य और रष्टी से बहुत बहुत पूर्ण इस्तान है, पुरदत्य उसको अनेक संभाव गाए है, वहां छटी सब्दी के अन अनेक आपको स्थान और मुर्टिया मिल जाएंगे, जो साहत किसी जले वह असानी से मिलती नहीं है, साहत के शित्र में संद जुडी राग तीन सो वर्ष पराने नर्लोड धाना के दोगे हैं, से अनेक दोगे, और इसके मुझे लगता है कि वहां सम्मावना है है, हमको मैं बता दूगा, अभी बताओंगा करता है करता है